Hello everyone, welcome back to my channel. तो कंटिन्यू करते हैं हमारे इनसाइट आईएएस अक्टूबर 2022 के करंट अफेयर। आज जो पोर्शन स्टार्ट करेंगे वो रहेगा सोसाइटी का पोर्शन और Social Justice का पोर्शन। ठीक है, ये पूरा का पूरा आज हम कवर कर लेंगे। सबसे पहला हमारा जो टॉपिक है सोसाइटी में ये है tele mental health assistance and networking across the state. इसको शॉर्ट में बोलते हैं टेलीमानस। ठीक है, एक्स का एक्रोनियम है, आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है। अभी हाल ही में जो है गवर्नमेंट ने टेलीमानस करके जो है एक इनिशिएटिव चलाया, बताइए किसके लिए। याद रखना ये जो मेंटल हेल्थ होती है एक इंडिविजुअल की, उसके लिए चलाया गया है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट की। देखिए अभी हाल ही में जब हमारा वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे था, ठीक है, उस टाइम पे हमारी जो ministry of health and family welfare है उन्होंने इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया, that is tele mental health assistant and networking across the state, जिसको टेलीमानस कहते हैं। ठीक है, I hope this point is clear. अब बात करें टेलीमानस की, तो ये क्या है, एक ट्वेंटी फोर बाई सेवन एक कॉल सेंटर टाइप का होगा। ठीक है, जहाँ पे आपको जो है मेंटल हेल्थ या फिर हेल्थ से रिलेटेड जो है एडवाइजरी या फिर असिस्टेंस वगैरह दिया जाएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देख सकते हैं आप, Telemanas is the twenty four by seven call centre aims to increase access to the mental health care across the country. ठीक है, ये क्या है, ट्वेंटी फोर बाई सेवन एक कॉल सेंटर टाइप का होगा, जिससे जो मेंटल हेल्थ केयर है ये इसको और ज़्यादा इसका एसेस इंक्रीज़ किया जा सके all over our country, including hard to reach area, जहाँ पे बहुत ज़्यादा, अ, मतलब एरिया में पहुँच पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, उन एरियाज़ में भी जो है ये इसकी एसेस मिलेगी। ठीक है, क-, जैसे हमको पता है ना कि आपको मान लीजिए आपको सिम है, आप कोई भी, अगर आपको उससे कोई भी इशू आता है तो आप डायरेक्टली कॉल सेंटर में कॉल कर देते हैं और आपको उसका असिस्टेंट मिल जाता है। तो सेम वैसे ही जब आपको मेंटल हेल्थ वगैरह का कोई भी इशू होगा तो आप कॉल करके ही जो है सारी चीज़ें पूछ सकते हैं, आपको डॉ-, जा-, डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगा। ठीक है, तो ये जो है कंट्री वाइज एसेस भी रीच करवाएगा। ठीक है, the country wide network provide the, uh, counselling, consultation specialist with specialist e reception, perceptions, prescription, sorry. तो कहने का मेरा मतलब ये है कि ये आपको पूरी all over the country consultation, ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ें, स्पेशलिटीज़ जो होगा, जि-, जिनके पास स्पेशलिटीज़ होगा उनका कंसल्टेशन वगैरह आपको मिल पाएगा। ठीक है, और इसी के साथ साथ आपको प्रिस्क्रिप्शन भी दिया जाएगा, या फिर मैं बोलूँ ई फॉर्म में जो है प्रिस्क्रिप्शन आप ले सकते हैं। ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं की हाईलाइट की। Centre of excellence, the programme include the network of 23 telemental health centre. ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पे 23 टेली हेल्थ, अम, टेलीमेंटल जो हेल्थ सर्विसेज है या फिर हेल्थ सेंटर जो है ये इस्टेब्लिश किए जाएंगे, ताकि अल्टीमेटली जो हमारा, अ, मेंटल हेल्थ है स्पेशली, ठीक है, इसका जो एसेस है ऑल ओवर कंट्री इंक्रीज़ किया जा सके। फिर टेक्निकल सपोर्ट भी है, ठीक है, टेक्निकल सपोर्ट दिया जाएगा, ठीक है। Institute of I I T, I I T Bengaluru and national health system resource centre जिसको N H S R C बोलते हैं, ये दोनों के दोनों जो है टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे इस इनिशिएटिव के लिए। यूजेस क्या होंगे? It will help to provide the immediate mental health care services, मैंने अभी बताया आपको, इमीडिएट जो मेंटल हेल्थ केयर सर्विसेज है ये प्रोवाइड करेगा। फिर अगला हमारा it will facilitate a continuous continuum of care, ठीक है, तो ये जो हमारा कंटिन्यूम ऑफ केयर है इसको भी फैसिलिटेट करेगा, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला हमारा linking Tele MANAS with the other services, national tele consultation services, e Sanjeevani, Ayushman Bharat digital mission, mental health profession etcetera. तो ये सारी की सारी जो स्कीम्स है या फिर इनिशिएटिव है इनको भी एमलगमेट या फिर लिंक किया जाएगा हमारे टेलीमानस के साथ, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी दूसरी स्कीम, that is Beti Bachao Beti Padhao scheme, ठीक है। Central government announce the inclusion of skilling of girl in non traditional livelihood, ठीक है। अभी हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने अनाउंस किया है कि जो हमारी गर्ल्स है स्पेशली उनको जो नॉन ट्रेडिशनल लाइवलीहुड है उसमें स्किल किया जाएगा। अब सबसे पहले समझ लेते हैं कि नॉन ट्रेडिशनल लाइवलीहुड होता क्या है, फिर हम आगे चीज़ें समझेंगे। देखिए, non traditional livelihood include the sector and job where the participation of women has historically and conventionally low, ठीक है, और एब्सेंट, ठीक है। मतलब कहने का मेरा ये है कि नॉन ट्रेडिशनल लाइवलीहुड मतलब ऐसे सेक्टर्स होते हैं या फिर ऐसे जॉब्स एरिया होते हैं जहाँ पे अगर ट्रेडिशनली देखें या फिर कन्वेंशनली देखें विमेन का पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा एब्सेंट या फिर बहुत ज़्यादा लो रहा है, ठीक है। I hope this point is clear. For example mobile repairing, LED making, renewable maintenance, तो ये यहाँ पे जो विमेन का पार्टिसिपेशन है ना के बराबर होता है। आपने कई बार देखा नहीं होगा कि जहाँ मोबाइल रिपेयर होता है वहाँ एक विमेन मोबाइल वगैरह रिपेयर कर रही है, ठीक है। तो बहुत आपने बहुत कम देखा भी होगा, तो बहुत ज़्यादा कम देखा होगा, ठीक है। तो ऐसे एरिया में जहाँ विमेन का पार्टिसिपेशन ना के बराबर है उस एरिया में जो है विमेन का पार्टिसिपेशन या फिर इस एरिया में विमेन को स्किल करना ही इसका मेन काम रहेगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दूसरे मेजर्स की, ठीक है। सबसे पहला launch Beti Bachao Beti Padhao activity calendar, district score card to rank performance. फिर अगला हमारा ministry of skill and ministry of youth have coordinated with the Beti Bachao Beti Padhao scheme, increase the enrolment of the girls secondary education. आपको पता ही होगा कि हमारे यहाँ पे जो मिनिस्ट्री ऑफ स्किल और मिनिस्ट्री ऑफ यूथ है वो दोनों के दोनों एक साथ कोऑर्डिनेट करते तो ताकि जो हमारी गर्ल्स है स्पेशली हमारी सोसाइटी में उनकी स्किल डेवलपमेंट हो सके और अल्टीमेटली जो डिस्ट्रिक्ट वाइज स्कोर कार्ड दिया जाता है कि किसने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम में कितने ज़्यादा स्कोर किया या फिर कितना उन्होंने इनिशिएटिव चलाया है। फिर अगला है हमारा कि जो सेकेंडरी एजुकेशन है उसमें भी गर्ल्स का पार्टिसिपेशन इंक्रीज़ करना। फॉर एग्जांपल जो स्टेम है हमारा, साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स, इन सब्जेक्ट में विमेन का पार्टिसिपेशन इंश्योर करना, ताकि देखिए जब ऐसे सब्जेक्ट लेंगी ना गर्ल्स हमारी या फिर विमेंस, तो अल्टीमेटली जब वो बड़ी होंगी ना तो इसी फील्ड में जो वो अपना करियर एनहांस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल साइंस, तो जब साइंस वगैरह लेंगी तो हमारे यहाँ पे डॉक्टर, इंजीनियर, इंजीनियर, तो ऐसे जो हमारे यहाँ पे जो गर्ल्स हैं ये और ज़्यादा परस्यू कर सकते हैं अपना करियर। फिर non traditional vocational vocations, girl will be given the skill training in the non traditional vocation, uh, making them the, uh, torch bearer of the women led Atmanirbhar Bharat. और अल्टीमेटली जो हमारा नॉन नॉन ट्रेडिशनल वोकेशन होगी, अगर इस चीज़ की भी ट्रेनिंग देंगे हमारी सोसाइटी में गर्ल्स को, तो ये हमारे यहाँ पे अल्टीमेटली सेल्फ रिलायंट इंडिया को भी बढ़ावा देगा, या फिर सेल्फ इंडिया जो हमारा आत्मनिर्भर भारत वाला जो इनिशिएटिव है उसको भी सपोर्ट कर, सपोर्ट करेगा। अब बात कर लेते हैं new aim in the scheme. सबसे पहला सेकेंडरी एजुकेशन एनहांस करेगा, ठीक है। मैंने बताया था ना कि हमारे यहाँ पे जो सेकेंडरी लेवल पे एजुकेशन होती है उसमें वेमेन का पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा कम रहता है, तो ये इनिशिएटिव जो है बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है कि सेकेंडरी लेवल की जो एजुकेशन है उसमें वेमेन का पार्टिसिपेशन इंश्योर करना। फिर गर्ल्स और वेमेन की जो हमारे स्किल डेवलपमेंट है वो भी इंश्योर करेगा। फिर अगला हमारा लोगों में अवेयरनेस जनरेट करवाएगा अबाउट द मेंस्ट्रुअल हाइजीन, इन सब के बारे में। फिर चाइल्ड मैरिज को भी स्टॉप करने में मदद करेगा। अब बात कर लेते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम के बारे में। ये 2015 में लाई गई थी, जिस आपको पता होगा हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी हैं वो इस स्कीम को लेके आए थे, ठीक है। और इसका पर्पस यही था कि जो हमारा चाइल्ड सेक्स रेशियो डिक्लाइन हो रहा था या फिर कम हो रहा था उसको जो है उस पर रोकथाम लगाई जा सके या फिर उसको जो है इक्विवेलेंट मैन के इक्विवेलेंट लाया जा सके, ठीक है। It has been expanded to cover all district and being implemented as a sub scheme under the Sambal, ठीक है। तो आपको पता होगा ये जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम है ये एक सब सेक्टर स्कीम है या फिर सब स्कीम है अंडर संभाल, ठीक है, जो कि हमारा मिशन शक्ति के अंडर में आता है, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं आंध्रा सॉल्ट प्रोजेक्ट, ठीक है। सबसे पहले चीज, चीज जो चीज़ जो आपको याद रखनी है कि ये जो हमारा आंध्रा सॉल्ट प्रोजेक्ट है ये आंध्र प्रदेश का जो लर्निंग स्पेशली है लर्निंग ट्रांसफॉर्मेशन या फिर एजुकेशन सिस्टम है उसको ट्रांसफॉर्म करने की बात करता है, ठीक है। यहाँ पे पढ़ भी देता हूँ, देखिए World Bank has provided loan to support Andhra's learning transformation project, ठीक है। हमारे यहाँ पे वर्ल्ड बैंक है, उन्होंने असिस्टेंस प्रोवाइड या फिर लोन प्रोवाइड किया है कि आंध्रा का जो लर्निंग ट्रांसफॉर्मेशन है ये हो सके, ठीक है। दोबारा बोल देता हूँ, ये जो सॉल्ट प्रोजेक्ट है ये आंध्र प्रदेश या फिर मतलब आंध्रा का जो है लर्निंग का जो प्रोसेस है उसको ट्रांसफॉर्म किया जा सके, ठीक है। The project aims to transform the state school education system. मैंने अभी बताया था कि ये जो स्टेट का एजुकेशन सिस्टम है या फिर स्कूल सिस्टम है उसको ट्रांसफॉर्म करेगा by focusing on improving foundational learning, professional development of teacher, early childhood care. तो कहने का मेरा मतलब ये है कि सारी चीज़ों पे फोकस करेगा। For example like foundation, foundation learning, professional development of teachers, early childhood, जब बच्चा आंगनवाड़ी लेवल पे होता है, ये सारा का सारा चीज़ पे फोकस करेगा, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला हमारा PM DevINE. PM DevINE stands for Prime Minister Development Initiative for the North East Region, ठीक है। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि जो प्राइम मिनिस्टर है हमारे मोदी जी, उन्होंने नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के डेवलपमेंट के लिए इनिशिएटिव चला है, ठीक है। पहले देख लेते हैं पीएम डिवाइन होता क्या है, ठीक है, या फिर कॉन्टेक्स्ट क्या है। PM DevINE was announced in the union budget of 2022 and 23 to address the development gap in the north eastern region, ठीक है। तो आपको पता होगा जब 2022-23 का बजट आया था तो उसमें जो हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी या फिर हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने इसको एड्रेस किया था यूनियन बजट के दौरान, ठीक है, कि पीएम डिवाइन जो है हम स्कीम चलाएंगे ताकि जो डेवलपमेंट गैप है हमारे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, ठीक है, उस गैप को फुलफिल किया जा सके। अब बात कर लेते हैं पीएम डिवाइन को लाने के ऑब्जेक्टिव क्या है। सबसे पहला कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर जब जो डेवलपमेंट है under in the spirit of PM Gati Shakti, उसके अंडर में जो है इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह जो है फंड किया जाएगा या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड किया जाएगा। फिर अगला हमारा सप्रो, सपोर्ट सोशल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, ठीक है, सोशल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट भी जो है सपोर्ट किए जा सके नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, ठीक है। अगला हमारा enable livelihood activities for youth and women. Obviously बात है, देखिए अब जब डेवलपमेंट प्रोजेक्ट या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जब नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में डेवलप किया जाएगा तो अल्टीमेटली जो लाइवलीहुड चांसेस हैं वो भी इंक्रीज होंगे लोगों की, ठीक है। फिर अगला हमारा डेवलपमेंट गैप, ठीक है, तो जो डेवलपमेंट गैप है या फिर जो वैक्यूम क्लियर क्रिएट हो गया सोसाइटी में, उस वैक्यूम को भी क्लियर किया जा सके या फिर जो गैप आ गया सोसाइटी में उस गैप को जो है फुलफिल किया जा सके या फिर उस गैप को इरेडिकेट किया जा सकेगा, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं की हाईलाइट की। Effort have been made to complete PM DevINE project by the year of 2024, sorry 25 and 26। कहने का मतलब ये है कि जो पीएम डिवाइन प्रोजेक्ट है ये 2025-26 तक कंप्लीट होने की बात कही है और ये जो फंडिंग है ये यहाँ पे 100% जो है सेंट्रल गवर्नमेंट हमारी फंडिंग देगी। और अगर बात करें इम्प्लीमेंटेशन कौन रहा है, कौन कर रहा है इसकी, तो याद रखना ministry of, uh, development of north eastern region, ये इस मिनिस्ट्री जो है इसमें डायरेक्टली इन्वॉल्व होगी और ये जो है सारी की सारी चीज़ें देखेगी, ठीक है, क्लियर। चलिए फिर अगला हमारा एंड टू एंड डेवलपमेंट पे फोकस करेगी। फिर अगला है no duplication of project, will ensure that there is no duplication of project support under PM DevINE with any other scheme of the Ministry of Development in the North Eastern region, ठीक है, और those any other ministry and department, ठीक है। तो डुप्लीकेशन प्रोजेक्ट पे भी फोकस नहीं किया जाएगा, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं एमजी नरेगा, ठीक है। एमजी नरेगा का सबसे पहले समझ लेते हैं कि कॉन्टेक्स्ट क्या है, फिर हम समझेंगे बाद में कि एमजी नरेगा स्कीम क्या है। कॉन्टेक्स्ट समझते हैं, a study conducted by the central centre for sustainable employment, ठीक है, याद रखना ये स्टडी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, specially exam point of view से, स्पेशली मेंस में कोट करने के लिए बहुत ज़्यादा मदद करती है, ठीक है, याद रखना ये स्टडी कंडक्ट की गई थी by centre for sustainable development on the impact of MG NREGA during COVID nineteen pandemic, ठीक है। तो ये जो स्टडी है मैं आपको एडवाइस करूँगा कि आप अपने नोट्स में इनकलकेट कर लें या फिर लिख लें, क्योंकि ये कोट करने लायक है जब भी ऐसे लिखें या फिर जब भी आप सरकार की जो है क्रिटिसाइज़ करना करना चाहें तो वो आप इस स्टडी के द्वारा कर सकते हैं, इसका नाम लिख के सेंटर फॉर सस्टेनेबल एम्प्लॉयमेंट इन्होंने जो है स्टडी कंडक्ट की थी, ठीक है। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान इन्होंने एम जी नरेगा की स्टडी करी थी, ठीक है, या फिर इम्पैक्ट की स्टडी करी थी। Has revealed the wages earned under the act help the compensate for the income loss of 20 to 80 percent, ठीक है। However, around 39% of all job hold, card holding household interested in working with under the MGNREGA did not get the single day of work in the COVID-19 for the year of 2020 and 22. तो कहने का मतलब ये है कि 39% जॉब कार्ड जो कार्ड होल्डर है उनको सिंगल डे भी जो है काम नहीं मिला ड्यूरिंग the Covid nineteen और the year of 2020 and 21। सोच के देखिए जब उन लोग को एक दिन का भी काम नहीं मिला तो आप सोचिए देखिए उन्होंने खाया क्या होगा, ठीक है, लाइवलीहुड कैसे किया होगा, तो उनकी जो लाइफ है बहुत ज़्यादा स्ट्रगलफुल रही होगी। कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो जब भी आपको क्रिटिसाइज़ करना हो गवर्नमेंट को या फिर सरकार को तो ये ऐसे के ऐसे फैक्ट आपको लिख लेने चाहिए, स्पेशली अगर आपको न्यूज़पेपर में मिलते हैं, किसी मैगजीन में मिलते हैं तो ऐसे फैक्ट आपको लिख लेने चाहिए, ठीक है, क्लियर। चलिए, एज ऑफ 2022 एंड 23 there are 15.4 crore active worker under the M G NREGA. अगर बात करें 2022-23 में तो चौदह सॉरी पंद्रह पॉइंट चार करोड़ ऐसे हैं वर्क, एक्टिव वर्कर जो एम जी नरेगा के अंडर में आते हैं, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं एम जी नरेगा स्कीम के बारे में। देखिए ये एम जी नरेगा जो है एक राइट टू वर्क प्रोग्राम है जो 100 डेज़ का जो वर्किंग है वो गारंटी करता है आपको, ठीक है, या फिर मैं बोलूँ 100 डेज़ का एम्प्लॉयमेंट आपको गारंटी करता है, ठीक है। और ये भी याद रखना to every rural household not individual, ठीक है, that demands work. Implementation की बात करें, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट जो है ये इसमें मिनिस्ट्री डायरेक्टली इन्वॉल्व है, ठीक है। और यहाँ पे अगर मान लीजिए किसी इंडिविजुअल ने या फिर किसी ने अपील किया है कि हमको काम चाहिए, ठीक है, तो उसको 15 दिन में जो है काम देना बहुत ज़्यादा मैंडेटरी हो जाता है। अगर 15 दिन में काम नहीं दिया तो जो एक इंडिविजुअल या फिर एक जो इंडिविजुअल है वो ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ पिटीशन भी दायर कर सकता है कि मुझे जो है 15 दिन में काम नहीं दिया गया। तो ये जो है लोगों के ऊपर लीगल, लीगल राइट दे रखा है कि आपको 15 दिन में जो है काम दिया ही दिया जाएगा, ठीक है। सोशल ऑडिट की बात करें, social audit of M G NREGA work is mandatory. फिर अगला हमारा Gram Sabha and Gram Panchayat approve the self work under the M G NREGA fix their properties, ठीक है, तो याद प्रायोरिटीज़, ठीक है, तो याद रखना ग्राम पंचायत और जो ग्राम सभा होती है ये यहाँ पे वर्क देने में बहुत वाइटल रोल प्ले करती है। अब बात कर लेते हैं वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग, ठीक है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जिसको आई आई I S बोलते हैं, सॉरी I I S S बोलते हैं, has retained the top position among the Indian Institute of the latest around the higher education ranking, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो higher, Times of higher education ranking होता है उसमें आ, आ, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो है उन्होंने टॉप पोजीशन हासिल किया है। अब बात कर लेते हैं की हाईलाइट्स के बारे में।
देखिए universities of Oxford globally it has emerged as the best institute among the 1779 universities from 104 countries according to the statement issued by the the ये जो ऑर्गेनाइजेशन मैंने बताई थी द हायर एजुकेशन ठीक है रैंकिंग ठीक है क्लियर टाइम्स हायर एजुकेशन ठीक है तो इसके हिसाब से जो हमारी यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड है, ये सबसे ज़्यादा टॉप पे आती है, ठीक है, अगर कंपेयर करें दूसरी यूनिवर्सिटीज़ से, ठीक है क्लियर और मैंने अभी एक सेकंड पहले बताया था आपको कि जो हमारा टाइम्स हायर एजुकेशन है, ये टोटल एक हज़ार सात सौ निन्यानवे यूनिवर्सिटीज़ को रैंक करता है ऑल ओवर 104 कंट्रीज़ ठीक है क्लियर चलिए, अब बात कर लेते हैं boycott by I Indian Institute of Technology ठीक है, जिसको आईआईटी कहते हैं। The ranking has been beyond has been boycotted by the most Indian Institute of Technology जिसको आईआईटी बोलते हैं for the third consecutive year of transparency concern ठीक है। तो बहुत सारी जो हमारी आईआईटी हैं, ठीक है, स्पेशली उनके द्वारा इस रैंकिंग को बायकॉट किया जाता है, क्योंकि ये बोलते हैं कि जो ट्रांसपेरेंसी का जो है ये कंसर्न बना ही रहता है। अब बात कर लेते हैं कौन कौन से पैरामीटर जो है ये रैंक करते हैं। सबसे पहला हमारा थर्टी परसेंट टीचिंग पे रैंक करते हैं, फिर रिसर्च को थर्टी परसेंट रैंक करते हैं, ठीक है, सिटेशन को थर्टी परसेंट जो है आ, क्या कहते हैं रैंक करते हैं, फिर इंटरनेशनल आउटलुक को सेवन पॉइंट फाइव परसेंट की वेटेज देते हैं, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्री आउटकम की बात करें तो two point five percent, in teaching and research fifteen percent weightage each based on the reputation survey, ठीक है। तो याद रखना कि रेपुटेशन सर्वे के हिसाब से जो है ये फिफ्टीन परसेंट का वेटेज पड़ता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि जो बहुत सारी आरटीआई प्ली जो है इंफॉर्मेशन कमीशन के पास पड़ी है उसके बारे में, ठीक है। Nearly three point fifteen lakh RTI complain और appeals pending with the twenty six information commission across India, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि तीन पॉइंट पंद्रह लाख आरटीआई प्ली ऐसी है जो 26 इंफॉर्मेशन कमीशन के मतलब ऑफिस में पड़ी हुई हैं। आप सोच के देखिए, ये पेंडिंग पड़ी होने के जैसे जैसे पेंडेंसी इंक्रीज होती रहना होती रहती है ना, तो जो वर्कलोड है ये और ज़्यादा जो है बढ़ता रहता है। अब जब वर्कलोड बढ़ता रहेगा तो जो हमारा रेड्रेसल मैकेनिज्म है ये बहुत ज़्यादा स्लो हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। तो सारी की सारी चीज़ें जो है इंटीग्रेटेड वे में चलती हैं, ठीक है, when the matter comes to the effective bureaucracy, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं की हाईलाइट के बारे में। The highest number of pending cases in Maharashtra, ठीक है, याद रखना सबसे ज़्यादा जो हाईएस्ट है केसेस पेंडिंग वो महाराष्ट्र में मिले। पीसीएस वाले याद रखना, पीसीएस में ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यूपीएससी में तो शायद ना पूछे, बट जो पीसीएस एग्जाम है वहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। अगर बात करें डिफंक्ट कमीशन की तो 29 information commission across India completely defunct, तो मतलब 29 इंफॉर्मेशन कमीशन ऐसे हैं हमारे ऑल ओवर इंडिया तो जो बिल्कुल ही डिफंक्ट हो चुके हैं, ठीक है। Four of them headless at the moment, ठीक है, याद रखना चार इनमें से जो है हेडलेस हैं, ठीक है। अगर बात करें Jharkhand and Tripura has been completely defunct, और झारखंड और त्रिपुरा के तो कम्प्लीटली डिफंक्ट हो गए, ठीक है, मतलब फंक्शनिंग कर ही नहीं रहे हैं, ठीक है। Four twenty nine month and fifteen month respectively, Jharkhand की बात करें तो ट्वेंटी नाइन मंथ हो गए और त्रिपुरा की त्रिपुरा की बात करें तो अठारह मंथ हो गए टोटल, इसको मतलब डेढ़ साल हो गया और इसको बारह बारह दूनी चौबीस मतलब दो साल से भी ज़्यादा जो है हो चुके हैं, ठीक है। Only five percent of the positions are occupied by women ठीक है। और याद रखना जो हमारा इन्फॉर्मेशन कमीशन है उसमें सिर्फ पाँच परसेंट जो है पोजीशन ऐसी है जो वेमेन के द्वारा होल्ड करी जाती है। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि इश्यूज जो हैं बहुत सारे हैं इन्फॉर्मेशन कमीशन में, ठीक है। Analysis of penalties imposed, it shows that the commission did not impose the penalty to 90% in the cases, ठीक है। तो याद रखना जो हमारा कमीशन है 90% केसेस में जो पेनल्टी है वो इम्पोज की ही नहीं जाती, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला हमारा लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी, मैंने अभी बताया था कि ट्रांसपेरेंसी का हर जगह इशू रहता है। अगर आप देखिए रेड्रेसल मैकेनिज्म आपका अच्छा नहीं है ना तो ट्रांसपेरेंसी का इशू बना ही रहता है। फिर अगला हमारा डिजिटाइजेशन भी एक बहुत ज़्यादा जो है हमारा मेजर इशूज़ है जिसके द्वारा जो रेड्रेसल मैकेनिज्म एफिशिएंट नहीं है। आप सोच के देखिए कि अगर मान लीजिए ई माध्यम होता कोई या फिर कोई इलेक्ट्रॉनिक माध्यम होता आरटीआई फाइल करने का, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल रिपोर्ट के हिसाब से क्या क्या चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट है। इन्होंने बोला था कि अगर एक इफेक्टिव ब्यूरोक्रेसी चाहिए या फिर आपको जो इन्फॉर्मेशन कमीशन है उसमें और ज़्यादा एफिशिएंसी ट्रांसपेरेंसी चाहिए तो सबसे पहले आपको जो वेकेंट पोस्ट है, ठीक है, या फिर जो वेकेंट पोस्ट है उनको फुलफिल करना पड़ेगा या फिर उनको फिल करना पड़ेगा, ठीक है। One fourth of information commission is presently vacant, ठीक है। आप सोच के देखिए इतनी सारी पोस्ट जो है वन फोर्थ इन्फॉर्मेशन कमिश्नर की पोस्ट जो है वेकेंट है, तो इन पोस्ट को फुल फिल करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम है। फिर अगला हमारा कि जो वुमेन का पार्टिसिपेशन पाँच परसेंट है उसको इंक्रीज़ करना पड़ेगा। फिर जो इन्फॉर्मेशन कमीशन जो पेंडिंग है या फिर जो पोस्टेस जो हमारी कम मतलब जो पेंडिंग है पोस्ट वगैरह जो है तो उनको फुलफिल करना पड़ेगा। और अल्टीमेटली जो हमारे वर्क नहीं कर रहे हैं, इनएक्टिव हैं, ठीक है, जो हमारे इन्फॉर्मेशन कमीशन उनको दोबारा से जो है अर्ज करना पड़ेगा कि वो जो है दोबारा से काम करना शुरू करें। अगर बात करें रेशो की कितने केसेस कहाँ कहाँ पेंडिंग है तो याद रखना सेंट्रल गवर्नमेंट में हमारे 1.19 करोड़, फिर अगला हमारा महाराष्ट्र में छियासी point zero six crore six lakh six lakh, Tamil Nadu में thirty six point ninety nine lakh, Kerala में बात करें thirty two point eighty two lakhs. तो ये जो है केसेस पेंडिंग पेंडिंग है इंफॉर्मेशन कमीशन के पास, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला हमारा मणिपुर स्टेट पॉपुलेशन कमीशन। अभी हाल ही में जो मणिपुर है उन्होंने बोला है कि हम किसी भी बच्चे को जो है गवर्नमेंट जॉब में मतलब जो अलाउ नहीं करेंगे अगर किसी फैमिली के चार बच्चों से ज़्यादा बच्चे हैं, ठीक है। तो ऐसे सिमिलर लॉ जो है हमारे राजस्थान, मध्य प्रदेश और गुजरात ने भी चलाए हैं, ठीक है। दोबारा बोल देता हूँ, जो हमारी मणिपुर सरकार है उन्होंने बोला है कि पॉपुलेशन कंट्रोल हमको करना है और किसी भी एक फैमिली के अगर चार बच्चे से ज़्यादा होता है तो उसको गवर्नमेंट स्कीम में भाग नहीं ले सकता या फिर पार्टिसिपेशन नहीं ले सकता, ठीक है, clear. India is poised to overtake China in at the most population country by the year of 2023, ठीक है। आपको पता है कि हम जो है चाइना को सरपास करने वाले हैं बाय the year of 2023 और हम वर्ल्ड की 18 परसेंट पॉपुलेशन को ओन करेंगे। अब सोच के देखिए जैसे जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज होगी ना तो इंडिया में प्रेशर बढ़ता रहता है, ठीक है, रिसोर्स के लेके या फिर स्कीम्स को लेके, तो बहुत सारे जो स्ट्रेस हैं वो बढ़ते रहते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हमको पॉपुलेशन कंट्रोल पे बहुत जल्दी ही फोकस करना पड़ेगा। अगला हमारा age of marriage of the of a Muslim women, ठीक है। सबसे पहले प-, समझते हैं कि कॉन्टेक्स्ट या फिर न्यूज़ में किस कारण था। Recently Supreme Court has agree to examine an order of Punjab Haryana High Court that allow the minor Muslim girls to marry a person her choice violating the provision of the pre prevention of the child marriage act of दो हज़ार सोलह, दो, दो हज़ार छः, सॉरी, दो हज़ार सोलह कह रहा हूँ, ठीक है। अब बात कर लेते हैं लीगल, अ, मैरिज, एक मैरिज की एज क्या होती है। देखिए अगर बात करें लीगल एज ऑफ मैरिज तो हमारे लिए यहाँ पे सोसाइटी में 18 साल बोली जाती है गर्ल की मैरिज, मैरिज एज और 21 साल बोली जाती है मैन की। ये हमारी सोसाइटी में रेस-, मतलब जो है एक्सेप्टेबल एज है एक मैरिज करने का, कि अगर आपको मैरिज करना है तो 18 साल जो है लड़की की एज होनी चाहिए और 21 साल होनी चाहिए लड़के की। However this is not uniform across the communities, ठीक है। और ये आपको पता होगा हर कम्युनिटी के हिसाब से जो है एज ऑफ मैरिज अलग-अलग हो सकता है। फॉर एग्जांपल अगर बात करें हिंदुइज्म की, ठीक है, तो हिंदुइज्म में कई बार जो है चाइल्ड मैरिज भी कर देते हैं, ठीक है, बट लीगल एज यही है जो मैंने आपको बताई, 21 साल गर्ल बॉय की और 18 साल लड़कियों की, ठीक है। तो आपको पता होगा यूपी वगैरह में आप चले जाएँ तो बच-, बच्चे बच्चों की शादी करवा देते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर अपने बहुत, अगर यूपी में रहते हैं तो आपको भी पता होगा कि बहुत कम उम्र में शादी करा दी जाती है, ठीक है। As per law those below age of 18 can not be deemed as given consent, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर मान लें लॉ के हिसाब से देखें तो 18 साल से उम्र की कम उम्र की जो है आप शादी नहीं करवा सकते, ठीक है। अब बात कर लेते हैं how age of marriage is determine in India. सबसे पहला कि डिटरमाइन किस तरीके से, किस किन बेसिस पे किया जाता है। सबसे पहला personal law that govern the marriage and other practices for the communities prescribe the criteria of marriage, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि जो पर्सनल लॉ होते हैं वो डिफाइन करते हैं क्राइटेरिया कि आपको जो है क्या क्राइटेरिया फॉलो करना पड़ेगा मैरिज वगैरह करने के लिए। For example section, section 5 clause 3 of the Hindu Marriage Act of 1955 set, uh, sets a minimum age of, uh, age of 18 for the bride and eighty, eh, 21 for bridegroom, ठीक है। मैंने अभी बताया कि ये जो हमारे हिंदू मैरिज एक्ट है इसके हिसाब से हमारे ये प्रिस्क्राइब करता है एज की जो लड़का है ब्राइड, ब्राइड ग्रूम है उसकी एज होनी चाहिए 21 साल और जो ब्राइड है लड़की है हमारी उसकी एज होनी चाहिए 18 साल। तो ये हमारा हिंदू मैरिज एक्ट बोलता है। This is the same for the Christian under the Indian Christian Marriage Act, ठीक है, क्रिश्चियन के लिए भी सेम है, and special marriage act. For Muslim the criteria is attain puberty which is assume within the bridegroom और ब्राइड, ब्राइड और ब्राइड ग्रूम टर्न्स 15, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अगर बात करें 15 की जो मुस्लिम की स्पेशली या फिर मुस्लिम मैरिज, मैरिजेस की, तो जैसे ही वो जो एक ब्राइड या फिर ब्राइड ग्रूम है ये 15 का अज्यूम कर लेता है एज, तो वो जो है मैरिज कर सकता है, ठीक है। ये जो है क्राइटेरिया मैंने अभी बताया था आपको, हर कम्युनिटी के लिए अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। चलिए, How law governing child marriages. Prohibition of Child Marriage Act 2006 does not have any provision that says law would override of any other law on the issues, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि ये जो लॉ है कहीं नहीं बात करता कि हम जो लॉ है ये ओवरराइड करेगा किसी दूसरे लॉ को इस इशू पे, ठीक है, क्लियर। अब बात कर लेते हैं पॉवर्टी इंडिया में। अभी हाल ही में जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है 2022 का ये आया, इसने यूएनडीपी, ठीक है, और ओपीएचआई जो है इन्होंने दोनों ने मिलके जो है इसको रिलीज़ किया, ठीक है। The number of people poor in India is dropped by about four one five million, ठीक है। तो याद रखें अगर इसको कन्वर्ट करें करोड़ में तो ये इकतालीस करोड़ बन जाता है, ठीक है, ओवर लास्ट फिफ्टीन ईयर्स, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि वन फोर वन फाइव जो मिलियन है इसमें ड्रॉप हो गए, ड्रॉप हो गए मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में। अब बात कर लेते हैं फाइंडिंग्स की। ग्लोबली अगर देखें तो 1.2 बिलियन पीपल ऐसे हैं जो world wide multi dimensionally poor हैं। अब मल्टी डायमेंशनली मतलब क्या है मेरा कहने का, देखिए मल्टी डायमेंशनली पुअर मतलब होता है कि ये जो पुअर की जो रैंकिंग होती है, पुअर की डेफिनेशन होती है, सिर्फ पैसे के हिसाब से ही नहीं, सारे डायमेंशन को एनालाइज किया जाता है। For example whether it is education, living standard, ठीक है, या फिर हेल्थ, ये सारे पैरामीटर को जो है एनालाइज किया जाता है और उनके बेसिस पे निकाला जाता है कि जैसे मान लीजिए एक इंडिविजुअल को एजुकेशन का एसेस मिल रहा है नहीं मिल रहा, हेल्थ का एसेस मिल रहा है नहीं मिल रहा, उसका जो है लिविंग कंडीशन या फिर लिविंग स्टैंडर्ड कैसा है, ठीक है, उसको सैनिटेशन मिल रहा नहीं मिल रहा, ड्रिंकिंग वाटर मिल रहा नहीं मिल रहा, इलेक्ट्रिसिटी, हाउसिंग, ये सारी की सारी चीज़ें मिल रही मिल रही है। तो ये सारे के सारे डायमेंशन को एनालाइज किया जाता है और उसके बेसिस पे एनालाइज किया जाता है कि एक इंडिविजुअल जो है मल्टी डायमेंशनली पुअर है या नहीं है, ठीक है। अगर बात करें इंडिया की, स्पेशली इंडिया रिलेटेड फाइंडिंग, तो India is home to the largest number of poor followed by Nigeria, ठीक है। अगर बात करें नाइजीरिया को, ठीक है, और या फिर इंडिया को, तो ये दोनों इन पूरे वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा पुअर होल्डिंग कंट्रीज हैं, सबसे ज़्यादा पुअर जो यहीं पे मिलते हैं इंडिया में, फिर उसके फॉलोड बाय नाइजीरिया, ठीक है। पूरे state reduce poverty in the state in the fastest state in India, poverty among the children fell faster, ठीक है। अगर बात करें चिल्ड्रन में स्पेशली, तो इनमें जो पॉवर्टी है ये बहुत रैपिडली इंक्रीज हुआ है, ठीक है। The incidence of poverty drop from fifteen point fifteen point one to fifty five point one to sixteen point four percent over fifteen years, ठीक है। अगर कंपेयर करें पिछले पंद्रह सालों में, तो जो हमारा पॉवर्टी है डिक्लाइन हुआ है, पचपन से सोलह परसेंट पे आ गए हैं हम लोग, ठीक है। तो सोच के देखिए बहुत ज़्यादा हमने अचीव भी किया है और बहुत ज़्यादा हमें और ज़्यादा अचीव करना है, ठीक है। Out of sixteen point four percent, four point two percent live live in extreme poverty, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि जो सोलह परसेंट अभी भी हैं उनमें से चार पॉइंट दो परसेंट ऐसे हैं लोग जो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम पॉवर्टी में रहते हैं, ठीक है। एक्सट्रीम पॉवर्टी आपको पता है जहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है एक इंडिविजुअल को जो है यातनाएँ झेलनी पड़ती हैं। About twenty one point one percent poor belonging to the rural areas and five point five living in the cities, ठीक है। कहने का मतलब ये, ये क्वेश्चन अभी मत देखना, ठीक है, अभी मत देखना प्लीज़, ठीक है। मैं यहाँ पे देखिए, ठीक है, क्योंकि अगर अभी आप देख लोगे तो फिर आप मतलब अटैम्प्ट नहीं दे पाओगे, ठीक है। मतलब कहने का मतलब ये है कि जब मैं आपको करवाऊंगा तब ये अटैम्प्ट करना क्वेश्चन, ठीक है, इसको अभी मत देखना। India, India's female head headed household and poorer than male, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि हमारी जो इंडिया की विमेन होती है वो मेल से बहुत ज़्यादा जो है पुअर, क्योंकि आपको पता होगा कि विमेन जो है, ठीक है, उसको वेज भी बहुत ज़्यादा कम मिलती है, सोसाइटी में रिस्पेक्ट भी बहुत ज़्यादा कम मिलती है। तो कहने का मतलब यह है कि जो विमेन है हमारी स्पेशली वो मेल से बहुत ज़्यादा जो है पुअर है, ठीक है, क्लियर। चलिए, ड्रॉप इन पॉवर्टी बिटवीन 2015 से लेकर 16 एंड 2019 से लेकर 20 was faster rate of 11.9% annually compare to 8.1 between the year of 2005 से लेकर 6 और 15 से लेकर 16, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि पॉवर्टी में जो ड्रॉप है हमको बहुत ज़्यादा, बहुत हायर रेट से देखने मिला है 2015 से 2019 तक को देखें, ठीक है, क्लियर। अब सजेशन की क्या बात करिए, सबसे पहले देखिए सजेशन, अगर हमको पॉवर्टी को इरेडिकेट करना है तो सबसे पहले हमको जो है एक इंटीग्रेटेड पॉलिसी चाहिए होगा, जो स्पेशली जो न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी या फिर को कुकिंग फ्यूल, हाउसिंग, सैनिटेशन, इन सबको जो है इंटीग्रेटेड वे में जो है एक इंडिविजुअल को प्रोवाइड कर सके। फिर अगला है हमारा दूसरी चीज़ों को एसेस करवाना, जैसे example subsidise food, early child care centres, ठीक है, मिड डे मील स्कीम। तो ये इन सारी स्कीम का और ज़्यादा एसेस मिलेगा हमारे चिल्ड्रंस को या फिर हमारे बच्चों को या फिर हमारे सोसाइटी में जो लोग रह रहे हैं, तो जो हमारे पॉवर्टी के इंसिडेंट है ये कम हो जाएंगे अल्टीमेटली। अगला अगर बात करें मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स की, तो ये जो है global, uh, multi dimensional poverty index है, जो हमारे यहाँ पे मल्टी डायमेंशनल जो पैरामीटर्स हैं पॉवर्टी के उसको डैम जो है एनालाइज करता है। और ये जो है 107 कंट्रीज़ जो है इसमें डेवलप किया जाता है, ठीक है। और सबसे पहला जो है हमारा 2010 में लेके आया गया था ये, ठीक है, क्लियर। अगला हमारा कि निकालता कौन है, Oxford poverty and human development initiative, ठीक है, जिसको ओ पी एच आई बोलते हैं, और यू एन डी पी, ये दोनों मिलके जो है इसको निकालते हैं, ठीक है। ये टोटल जो है 10 पैरामीटर्स को जो है रैंक करते हैं, ठीक है, based on the 12 parameter, ठीक है, M P R I parameter, bank account and antenatal care, ठीक है। तो ये कंपेयर करें, ठीक है, स्पेशली कि हमारे यहाँ पे दस बारह पैरामीटर्स अलग चीज़ के लिए और 10 पैरामीटर्स अलग चीज़ के लिए, ये दोनों के दोनों जो पैरामीटर्स है ये एनालाइज किए जाते हैं। It was first launch in 2010, मैंने अभी बताया था आपको 2010 में पहला वाला लाया गया था, पहला ये जो रैंकिंग है। As a person multi dimensionally poor if one deprive of one third of the more than the weighted indicator, those were deprive from the one half more than weighted indicator considering the extreme multi dimensional poverty. कहने का मतलब ये है कि जो नीचे पैरामीटर दिखाए गए हैं ये वाले, ठीक है, अगर उनमें से जो है एक वन थर्ड भी एक इंडिविजुअल को नहीं मिलते या फिर वन हाफ भी नहीं मिलते, तो वो एक इंडिविजुअल जो है एक्सट्रीम पॉवर्टी है, ठीक है, या फिर एक्सट्रीम पॉवर्टी की जो कगार पे खड़ा हुआ है, ठीक है। और अगर वन हाफ मिलता है तो एक इंडिविजुअल जो है मल्टी डायमेंशनली पुअर है, ठीक है, क्लियर, ठीक है। हेल्थ मैंने बताया था, चाइल्ड मोर्टेलिटी, न्यूट्रिशन, हेल्थ में आ जाते हैं। एजुकेशन की बात करें, ये स्पेशली वन थर्ड है क्राइटेरिया इसके लिए, ये इसके लिए वन थर्ड, ठीक है।
तो अगर बात करें एजुकेशन की, the year the year of schooling, schooling attendance, ठीक है। अगर बात करें लिविंग स्टैंडर्ड की, cooking fuel, sanitation, drinking water, housing, electricity, ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ें लिविंग स्टैंडर्ड में आ जाती हैं, ठीक है। अब देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन, ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि multi dimensional poverty index develop by O P H I, ठीक है, मैंने अभी बताया था, and U N D P support covers which of the following, मतलब किस किस चीज़ का सपोर्ट जो है कवर इंक्रीज करता है, ठीक है। अब ध्यान से पढ़िए जो भी मैंने आपको बताया, ठीक है, जो भी मैंने पढ़ाया आपको, ये यूपीएससी का क्वेश्चन 2012 का, ठीक है, ध्यान से पढ़िए, उसमें जो भी चीज़ आपको अभी तक नहीं दिखी उसको आप एलिमिनेट कर दीजिए, ठीक है। सबसे पहले ध्यान से ऑप्शन पढ़िए। सबसे पहला है deprivation of education, health, assist, assist, assets and services at the household level, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे एजुकेशन की भी बात हुई है, हेल्थ की भी बात हुई है, ठीक है, मैंने अभी बताया था, बात भी हुई है। फिर पढ़िए purchasing power parity at the national level, ठीक है। अब तीसरा पढ़िए extent of budget deficit and GDP growth rate at the national level, ठीक है। आप सोचिए, देखिए मैंने जितना भी अभी बत-, पढ़ा है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के बारे में, आपको कहीं भी नजर आया बजट डेफिसिट या फिर जीडीपी ग्रोथ, ठीक है, कहीं भी नज़र नहीं आया, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन को आप एलिमिनेट कर दीजिए, आपका अपने आप आंसर आ जाएगा, क्या, ठीक है, देख लीजिए आंसर, आंसर क्या है, ओनली ए, ठीक है, क्योंकि ये जो बजट डेफिसिट या फिर इकोनॉमिक ग्रोथ या जीडीपी ग्रोथ की बात करता ही नहीं है ये, ठीक है। स्पेशली ये बात करता है कि एक इंडिविजुअल को तीन डायमेंशन का जो एसेस है वो मिल रहा है नहीं मिलता, हेल्थ, एजुकेशन और लिविंग स्टैंडर्ड, ये तीन चीज़ों को जो है एनालाइज करता है, ठीक है, क्लियर। अगला हमारा प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, ठीक है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना मुख्यमंत्री अमृतम, ठीक है, ये गुजरात में जो स्कीम है ये लाई गई है, ठीक है, जिसके कारण न्यूज़ में है, ठीक है। ये जो हमारा गुजरात में अभी आपको पता है इलेक्शन हुए थे, तो उसी के कारण ये जो स्कीम लाई गई, उसका जो कवरेज है वो एनहांस किया गया। National health related health authority जिसको एनएचए बोलते हैं, and the national accreditation board of hospital and health care provider जिसको एनएबीएच बोलते हैं, constitute board constituted a board of quality quality council of India. कहने का मतलब ये है कि दोनों अथॉरिटीज़ ने मिलकर एक quality council board of India जो या फिर क्वालिटी काउंसिल इंडिया जो है इसका जो है मेमोरेंडम साइन किया है to collaborate in the areas of capacity building, dissemination of information, फिर promotion of quality council India, ठीक है, एक्रेडिटेशन, ठीक है, इन सब चीज़ों को जो है प्रमोट किया जा सके, जैसे example capacity building, coordination, information, इन सबको प्रमोट किया जा सके। इसीलिए एनएचए और एनएबीएच ने मिलके एक जो है बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट किया जिसको हम बोलते हैं क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया, ठीक है। NABH has been extensive and efficient quality firm framework and accreditation system for the healthcare facilities. जो हमारा NABH हो, होता बनाए इसलिए गया है ताकि हमारे यहाँ पे जो क्वालिटी फ्रेमवर्क जो है बनाया जा सके, कोऑर्डिनेशन को लेके, एक्रेडिटेशन को लेके in the health, health care facilities.
नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की बात करें is a mandate with the implementation of the Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. अब बात कर लेते हैं आयुष्मान भारत स्कीम के बारे में। सबसे पहला कि टोटल इसको चार साल कंप्लीट हो चुके हैं 2022 एज ऑफ 2022, ठीक है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की बात करें तो सबसे वर्ल्ड, वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट हेल्थ अश्योरेंस, अश्योरेंस स्कीम है, ठीक है। 2018 में लॉन्च की गई थी। हमारे minister of health and family welfare directly involve है, ठीक है। Provide medical insurance of five lakh, ठीक है। याद रखना कि पाँच लाख का मेडिकल हेल्थ इंश्योरेंस जो है इसमें प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, मतलब जहाँ पे आधा पैसा जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट देती है, आधा पैसा हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, और फंडिंग मैकेनिज्म है चालीस साठ, ठीक है। ये हमारे नॉर्मल स्टेट के लिए, ठीक है। फिर अगला हमारा कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन की बात करें या फिर हिमालयाज़ की बात करें तो नब्बे दस, ठीक है। और अगर यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो हमारे यहाँ पे पूरा का पूरा पैसा जो है सेंट्रल गवर्नमेंट देती है। No limit on family size covered और द एज ऑफ मेंबर, ठीक है। तो अगर मैम फैमिली साइज़ या फिर एज की बात करें तो इसमें कोई भी एज जो, जो चीज़ें हैं वो डिस्क्राइब नहीं की गई हैं, ठीक है, या फिर इसमें कोई भी जो लिमिटेशन वगैरह नहीं है। It covers pro, pro existing diseases, ठीक है, प्रो एग्जिस्टिंग डिजीजेस को भी कवर करता है, ठीक है। अगर बात करें आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के बारे में तो डिजिटल बैकबोन है ये हमारे स्पेशली हेल्थ सिस्टम की, 2021 में लॉन्च की गई थी। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, मैंने बताया था, जहाँ पे सारा पैसा जो है हमारी सरकार देती है। इंप्लीमेंटेशन की बात करें तो नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो है इसकी इंप्लीमेंटेशन करी है under ministry of health and family welfare, ठीक है। अब बात करते हैं दिलीप महा दिलीप डॉक्टर दिलीप महालनोबिस, ठीक है। सबसे पहले चीज़ जो आपको याद रखनी है, ये जो दिलीप महालनोबिस थी, इनकी हाल ही में जो है डेथ हो गई थी और इन्हीं ने जो हमारा ओ आर एस का घोल है इसका जो है इन्वेंशन किया था, ठीक है। ओ आर एस की जो घोल या फिर इन्वेंशन थी वो इन्हीं ने करी थी, ठीक है। पढ़ लेते हैं इनके बारे में। Doctor Mahalanobis working refugee camp in 1971 Bangladesh liberation war, ठीक है। आपको पता होगा जो बांग्लादेश लिबरेशन वॉर हो रही थी 1971 में, उन्होंने ये रिफ्यूजी कैंप में इन्होंने काम किया था और उसी के दौरान इन्होंने ओ आर एस की घोल, जो ओ आर एस का घोल हम पीते हैं, बच्चों को पिलाते हैं, उसकी खोज करी थी, ठीक है। और याद रखना कि ओ आर एस की घोल की मतलब जो डिस्कवरी हुई थी वो ट्वेंटी सेंचुरी में बहुत ज़्यादा मेडिकल, कहते हैं ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट डिस्कवरी थी मेडिकल हेल्थ केयर, मतलब मेडिकल की फील्ड में, ठीक है। ट्वेंटी सेंचुरी की सबसे बड़ी जो है अचीवमेंट थी, ठीक है। W H O diarrhoea disease such as cholera among the causing the of the mortality of infant and young children. तो कहने का मतलब ये है कि जो बहुत सारी डिजीज जैसे डायरिया, ठीक है, ये क्लोर कोलेरा, ठीक है, तो ये ऐसे डिजीज़ हैं जो बच्चों को बहुत कम उम्र में, उम्र, बहुत कम उम्र में जो है डेथ वगैरह हो जाती है, तो उस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए इन्होंने जो है ये बनाया था, ठीक है। O R S combination of water, glucose and salt, इन तीनों के साथ इसको जो है ओ आर एस को दिया जा सकता है, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला हमारा जो है topic that is learning loss, ठीक है। अभी हाल ही में जो वर्ल्ड बैंक है उन्होंने लर्निंग लॉस के ऊपर बात की है, ठीक है। अब लर्निंग लॉस होता क्या है, देखिए आपको पता होगा कोविड नाइन्टीन के दौरान जो बच्चों की लर्निंग लॉस हुआ है उसके, उसको लेके जो है जैसे स्पेशली जो बच्चे जो है आजकल पढ़ नहीं पा रहे, बोल नहीं पा रहे, ठीक है, ये जो है लर्निंग लॉस ही एक तरीके का। मैंने अभी बताया था कि आपको जब मैं विजनाइज की मैगजीन पढ़ा था तब मैंने बताया था कि एक पाँचवीं क्लास का बच्चा जो है थर्ड क्लास की बुक नहीं रीड कर पा रहा, तो ये एक तरह का लर्निंग लॉस है जो कोविड नाइन्टीन से हमको हुआ है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं learning loss in terms of education due to COVID nineteen. सबसे पहला World Bank, UNESCO, UNICEF report, learning loss from the COVID nineteen could cause the generation of the student to close 17 trillion in the life time earning, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि जो ये तीनों इंस्टीट्यूशन जैसे वर्ल्ड बैंक, यूनेस्को, यूनिसेफ, इन तीनों की रिपोर्ट ने बताया कि लर्निंग लॉस जो हुआ है कोविड नाइन्टीन से, ये वर्ल्ड पूरे लाइफ टाइम हमको जो है सत्रह ट्रिलियन का लॉस पहुंचाएंगे, ठीक है। अगला हमारा learning losses were the greatest for the student of the lower social economic status. तो कहने का मतलब ये है कि countries like Ghana, Mexico, Pakistan, in countries में जो लोअर सोशल इकोनॉमिक स्टेटस के जो बच्चे रहते हैं उनको ये ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा या फिर उनको जो है ज़्यादा जो है लॉस पहुंचाएगा, क्योंकि देखिए बड़े बड़े जो इकोनॉमिकली वेल होते हैं, ठीक है, वो तो ट्यूशन वगैरह लगा के जो है लर्निंग लॉस को कवर कर लेंगे, बट जो उनका क्या जो छोटे मतलब जो सोशल इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा बैकवर्ड है, ठीक है, उनको बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है, ठीक है। अगला हमारा larger losses among the girls, ठीक है, बहुत ज़्यादा जो लॉस है यहाँ पे लड़कियों का हुआ है, ठीक है, या फिर लॉस लड़कियों को ज़्यादा जो है लॉस पहुँचा है। अब बात कर लेते हैं लर्निंग लॉस को जो एड्रेस करने के लिए कौन-कौन से इनिशिएटिव चले हैं। सबसे पहला हमारा नेशनल अचीवमेंट सर्वे एनएसएस जो बोलते हैं 2021 में, covering 3.4 student million student of grade third, fifth, six, seventh, tenth, ठीक है, तो इन सब के जो है लर्निंग का इवैल्यूएशन वगैरह किया जाता है। फिर अगला हमारा नेशनल फाउंडेशन लर्निंग स्टडी, ठीक है, जो स्पेशली ग्रेड थ्री के स्टूडेंट पे फोकस करता है। अगला हमारा ऑल्टरनेटिव एकेडमिक कैलेंडर, ठीक है, covering syllabus based on learning outcome. फिर अगला हमारा दीक्षा, ठीक है, one of the twelve digital global goods in India. फिर अगला हमारा निष्ठा फॉर टीचर ट्रेनिंग। फिर अगला हमारा Vidyanjali 2.0, connecting voluntary with the school, ठीक है। तो ये सारे के सारे इनिशिएटिव हैं जिसके कारण जो हमारा लर्निंग लॉस हुआ है इंडिया में स्पेशली, ठीक है, उसको एड्रेस किया जा सके। अगला हमारा नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, ठीक है, app for the foundation learning. कहने का मतलब यह है कि जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2022 है ये हमारे फाउंडेशन लर्निंग को सपोर्ट करेगा। सबसे पहले समझ लेते हैं कॉन्टेक्स्ट या फिर न्यूज़ में किस कारण था। Foundation learning stage is focused on early childhood care and education for the children between तीन से लेके आठ ऑफ the age, ठीक है। ऑल्सो बाल विक-, विक-, विकास, द कहने का मतलब ये है कि स्पेशली जो तीन से लेके आठ साल के बच्चे हैं उन पे फोकस करेगा ये, ठीक है। जो हम हमेशा जो प्री प्राइमरी क्लासेस के होते हैं या फिर केंद्रीय विद्यालय होते हैं उनमें ये लॉन्च किया जाएगा ताकि बच्चे जो होते हैं तीन से लेके आठ साल तक के उनके लर्निंग पे फोकस किया जा सके या फिर उनका जो लर्निंग फाउंडेशन लर्निंग है उसको स्ट्रांग बनाया जा सके।
ठीक है। This is for the first time that N C F has been prepared for the foundation stage, ठीक है। याद रखना ये पहली बार है जिसमें हमने N C F national foundation national जो हमारा जो एन सी एफ है, ठीक है, इसने फाउंडेशन स्टेज की लर्निंग पे फोकस किया या फिर फाउंडेशन पे फोकस किया है। E early childhood care education under Anganwadi system till now primarily to focused on the nutrition and health of the children. कहने का मतलब ये है कि जो आंगनवाड़ी जो हो गया या फिर अर्ली चाइल्डहुड केयर ऐसे इंस्टीट्यूशन हो गया, ये स्पेशली जो हमारा बच्चा होता है उसकी हेल्थ या फिर न्यूट्रिशन पर फोकस करता है, ठीक है। मेजर एम्फेसिस किस पे जाएंगे, सबसे पहला हमारा एक्टिविटी बुक पे, ठीक है। जब बच्चा तीन से लेकर छः साल तक का होता है तो ये बच्चा जो है चीज़ें देख देख के सीखता है। फॉर एग्जांपल आपको पता होगा जो बच्चों के होते हैं उनके लिए फ़ोटो वाली बुक्स छपती है। कहने का मतलब ये है कि एक्टिविटी बुक होंगी, ठीक है, या फिर एक्टिविटी बुक या फिर फ़ोटो वाली प्रिंटेड बुक होंगी तो बच्चे जो है बहुत तेज़ी से सीखेंगे देख देख के। फिर अगला हमारा प्लेफुल लर्निंग, ठीक है, जैसे एग्जांपल ताकि अब जो स्टीरियोटाइप्स हैं या फिर जेंडर रिप्रेजेंटेशन है उसको अवॉइड किया जा सके, ठीक है, या फिर जो स्टीरियोटाइप है उसको अवॉइड किया जा सके और जेंडर रिप्रेजेंटेशन को बढ़ावा दिया जा सके और एथिकल मोरल लेसन भी दिए जाएंगे बच्चों को, ठीक है। टॉयज़ के साथ खेलना, ठीक है, यूज़ ऑफ मदर टंग ये भी सिखाया जाएगा, ठीक है। Use of Panchakosha, Panchakosha stands for Panchakosha are the layers of the body that seemingly cover the atma self और सेल्फ कंसाइंसनेस, ठीक है। फिर अगला हमारा the concept of five parts are, ठीक है, किसके, ठीक है, ये मैंने पंचकोशा के। सबसे पहला हमारा फिजिकल डेवलपमेंट, फिर अगला हमारा development of life energy, emotion and mental development, फिर अगला हमारा इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, फिर अगला हमारा स्पिरिचुअल डेवलपमेंट। तो ये सारे के सारे चीज़ों पे फोकस किया जाएगा इन सब के डेवलपमेंट पे, ठीक है। एनसीएफ, ठीक है, 2022 new part of national education policy 2020 four sections. सबसे पहला हमारा national curriculum framework for the school education, national curriculum framework for the early childhood care education, national curriculum framework for the teacher education, national curriculum framework for adult education. तो ये सबके जो करिकुलम एजुकेशन पे फोकस करता है, whether it is school, early childhood care, teacher, adult, ठीक है, सबकी एजुकेशन का जो है करिकुलम फ्रेमवर्क दिखाता है, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला जो हमारा टॉपिक है that is national credit framework, जिसको एनसीआरएफ बोलते हैं। Union ministry of education has launch and draft of national credit framework, ठीक है। तो याद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये रहा, याद रखने वाला है कि जो नेशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क है, ठीक है, याद रखना कहीं फाइनेंस मिनिस्ट्री आप सोच के कर दो क्रेडिट लिखा हुआ है, तो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है उन्होंने ये इनिशिएटिव लॉन्च किया है, ठीक है। It is an umbrella framework for skilling, reskilling and upskilling accreditation. कहने का मतलब ये है कि एक बच जो एक इंडिविजुअल है उसको स्किलिंग, रीस्किलिंग या फिर अपस्किलिंग जो है प्रोवाइड किया जा सके, उसी को ध्यान में रखते हुए ये इनिशिएटिव चलाया गया है, ठीक है, क्लियर। चलिए, ठीक है। The credit earns in the school और higher vocational education will be stored in the academic bank credit, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि एक स्टूडेंट जो है क्रेडिट वगैरह जो है अर्न करेगा और जो कि उसको जो हमारा academic bank, academic bank of credit जो है उसमें स्टोर होते रहेंगे उसके क्रेडिट वगैरह, ठीक है। It also support <clears throat> the education acceleration for the student within the gifted learning abilities. कहने का मतलब ये है कि जो एजुकेशनल सिस्टम है उसको एसेलरेट करेगा, ठीक है, या फिर जो हमारे बच्चों में गिफ्टेड लर्निंग एबिलिटीज़ होती है उसको रिकॉग्नाइज करेगा, या फिर prior learning for the work force has been acquired the knowledge and skilling of informally, ठीक है, through the traditionally traditional family inheritance work experience and other method, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि हमको सारी चीज़ों को इनकलकेट करके जो है बच्चों में स्किलिंग, रीस्किलिंग या फिर लर्निंग जो एबिलिटीज़ है उसको इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला हमारा कि जो टॉपिक है वो रहेगा मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस। कहने का मतलब ये है कि जो हमारा मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस है ये इनिशिएटिव चलाया गया हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने, ठीक है, गुजरात में, क्योंकि गुजरात में इलेक्शन थे तो उसी के द्वारा ये जो इनिशिएटिव वगैरह है वो चलाए गए, ठीक है। की हाईलाइट की बात करें तो कहने का मतलब ये है कि जो मिशन स्कूल एजुकेशन एक्सीलेंस है उसका जो है पर्पस यही है कि हमारे यहाँ पे जो नए और स्मार्ट क्लासरूम स्टैब्लिश किया जा सके, कंप्यूटर लैब बनाई जा सके, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड किया जा सके, ठीक है, फाइव जी कनेक्टिविटी जो है एस्टैब्लिश की जा सके ताकि जो इंटरनेट कनेक्टिविटी है स्कूल में और ज़्यादा इंप्रूव हो सके, ठीक है, टीचर्स की जो अवेलेबिलिटी है, ठीक है, ये करवाई जा सके, ठीक है, इवन इन रिमोट एरिया, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो है मेजर पैरामीटर रहेंगे स्कूल ऑफ एक्सीलेंस के जो हमारा इनिशिएटिव चलाया गया स्पेशली गुजरात में। Gunotsav, a festival focusing on quality education. This is the aptitude, skilling ability of the student were evaluated and the proper solution were suggested. कहने का मतलब ये है कि ये पर्पस यही है कि एक जो बच्चे होते हैं, ठीक है, उनमें जो स्किलिंग या फिर लर्निंग एबिलिटी कितनी है या फिर क्या क्या उनका आउटकम निकल रहा है, तो ये सारी की सारी चीज़ों को जो है एनालाइज करता है हमारा ज्ञान गुणोत्सव, ठीक है। अगला हमारा माइनॉरिटी एजुकेशन की बात करें तो Uttar Pradesh government discussion on undertake the survey of unrecognised madrasas has been raise the serious concern over the fate of the institution. सबसे पहला why survey, there are sixteen thousand five hundred one thirteen crore recognise madrasas in UP, ठीक है, आपको पता होगा इतने मदरसाज हैं हमारे यहाँ पे यूपी में। The state government is providing financial assistance to 560 Islamic seminaries, ठीक है। अगला है हमारा however so far UP government has no record of unrecognised madrasas, ठीक है। हमारे यहाँ पे यूपी में अनरिकॉग्नाइज मदरसास की जो रिपोर्ट है या फिर जो डेटा है वो अभी भी अवेलेबल नहीं है। अब बात कर लेते हैं सच्चर कमेटी की रिपोर्ट 2006 की, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, ठीक है। हमारे यहाँ पे only three percent of Muslim children go of going school going age to the madrasas at the national level. अगर नेशनल लेवल पे बात करें तो पूरे मुस्लिम चिल्ड्रन में से सिर्फ तीन परसेंट मुस्लिम चिल्ड्रन ऐसे हैं जो मदरसाज में जाके एजुकेशन वगैरह लेते हैं, ठीक है, या फिर स्कूलिंग वगैरह लेते हैं। Draw distinction between madrasas and maktabas, ठीक है, ये जो मकतबाज और जो हमारे मदरसाज हैं उसमें भी डिस्टिंक्शन क्रिएट करता है या फिर ड्रॉ करता है, ठीक है। मकतबाज आर नेबरहुड स्कूल, ठीक है, often attach to the mosque, ठीक है, मकतबाज जो है हमारे डायरेक्टली जो है मॉस्क से अटैच होते हैं, ठीक है। Share of the Muslim who attend the madrasas and maktabas it not it not more than six point three percent at the report said, ठीक है। Muslim the aspirational report of the most वो crucial observation, Muslim parents are eager to see their children enrol in the modern education institute. कह, कहने का मतलब ये है कि आप कोई भी पेरेंट्स देख लिए उनके बच्चे चाहेंगे, मतलब वो चाहेंगे ना कि उनके बच्चे जो मॉडर्न स्कूल में जाएँ, ठीक है, अच्छी इंग्लिश बोलें, ठीक है। वो क्यों चाहेंगे कि जो ट्रेडिशनल वे चला आ रहा था, ठीक है, एजुकेशन का, उसमें ही भेजे, ठीक है। अगर बात करें right to right to Muslim तो 25 हमारा all person are equally entitled to the freedom of conscience, ठीक है, and right to freely profess, practice and propagate their religion. Article सोलह छब्बीस की बात करें, it says that all demonstration the denomination can manage their own affairs, ठीक है, in the matter of religion, ठीक है। Madrasas were establish under article 26, ठीक है। अगर आर्टिकल 30 की बात करें तो it give the minority right to the establish the run their education institution, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो है मुस्लिम को राइट है, specially when the matter comes to madrasas and maktabas, ठीक है। तो इसी के साथ हमारे जो सोसाइटी वाला पोर्शन है वो खत्म होता है। अगर लेक्चर आपको पसंद आया तो please like it, please share it, thank you.